हो जाता है मध्य प्रदेश। अब जितनी भी यहाँ पर योजनाएँ आप देखेंगे उससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी हम कवर करते हुए चलेंगे। इंपॉर्टेंट फैक्ट से आपका ये होगा कि सारे अलग से भी क्वेश्चन आपके तैयार होंगे, ठीक है। चलिए इंपॉर्टेंट फैक्ट कवर करते हैं इसमें। मध्य प्रदेश के शिक्षा मंत्री कौन है? मध्य प्रदेश के शिक्षा मंत्री हैं कैलाश सारंग है। मध्य प्रदेश के शिक्षा मंत्री कैलाश सारंग है। अब इस योजना के अंतर्गत क्या होगा? इस योजना के अंतर्गत प्रदेश के चिकित्सा विभाग के द्वारा शासकीय, स्वशासी चिकित्सा, दंत चिकित्सा, नर्सिंग महाविद्यालयों एवं शासकीय पैरामेडिकल में पढ़ रहे चिकित्सा छात्रों को उनकी पढ़ाई के दौरान स्वास्थ्य बीमा एवं व्यक्तिगत दुर्घटना बीमा कवच प्रदान किया जाएगा। इस योजना के तहत ये सारी सुविधाएँ दी जाएँगी, ठीक है। तो आगे देखते हैं, ये देश की पहली चिकित्सा शिक्षा छात्र बीमा योजना है जिसमें चिकित्सा छात्र को उनकी पढ़ाई की पूरी अवधि में राज्य सरकार द्वारा बीमा प्रदान किया जा रहा है। ये देश की पहली ऐसी बीमा योजना है जिसमें चिकित्सा छात्र को उनकी पढ़ाई की पूरी अवधि में राज्य सरकार के द्वारा बीमा प्रदान किया जाएगा, ठीक है। और प्रदेश के मेडिकल, डेंटल, नर्सिंग एवं पैरामेडिकल के 18 से 35 वर्ष, कितने? 18 से लेकर के 35 वर्ष के चिकित्सा छात्रों को उनकी पढ़ाई के दौरान ये स्वास्थ्य बीमा और व्यक्तिगत दुर्घटना बीमा का लाभ प्रदान किया जाएगा। 18 से 35 वर्ष की आयु सीमा इंपॉर्टेंट है। योजना के अंतर्गत छात्रों को 2 लाख का मेडिक्लेम प्राप्त होगा। कितने लाख का? 2 लाख का मेडिक्लेम प्राप्त होगा, ध्यान रखिएगा। और यहाँ पर यह भी देखिए, व्यक्तिगत दुर्घटना बीमा के अंतर्गत स्थायी डिसेबिलिटी और मृत्यु होने पर 10 लाख रुपए का मेडिक्लेम कैशलेस कार्ड प्रदान किया जाएगा। कब की स्थिति में 10 लाख होगा? व्यक्तिगत दुर्घटना बीमा या फिर अस्थायी रूप से कोई अयोग्यता आ जाती है तब, और मृत्यु होने पर, ठीक है। और योजना के अंतर्गत 5 लाख रुपए का अस्थायी डिसेबिलिटी कवर भी शामिल है। अगर मतलब अस्थायी रूप से कोई अयोग्य हो जाता है तो उसे 5 लाख रुपए का कवर प्रदान किया जाएगा। और इस योजना के अंतर्गत प्रदेश के चिकित्सा शिक्षा विभाग के अधीन शासकीय, स्वशासी, शासकीय महाविद्यालयों में अध्ययनरत यहाँ पर पंद्रह हजार से अधिक छात्र इसमें लाभान्वित लाभान्वित होंगे। तो कितने? पंद्रह हजार से अधिक छात्र इसमें लाभान्वित होंगे, ठीक है। ये योजना पर यहाँ पर हो जाती है कंप्लीट। अगली योजना की तरफ चलेंगे जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट योजना है। एकदम से जोर शोर से तैयारी करिए, एकदम से लगन से, जोश और जुनून के साथ आपकी तैयारी स्टार्ट होनी चाहिए। और ये सारी ऐसी चीजें हम आपको करवा रहे हैं जहाँ से 100% आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाएगा, चाहे कोई भी एग्जाम हो, चाहे कोई भी एग्जाम हो, यहाँ से क्वेश्चन आना तय है। क्वेश्चन है, देश की पहली भूतापीय बिजली परियोजना कहाँ स्थापित की जाएगी? देश की पहली भूतापीय परियोजना कहाँ पर स्थापित की जा रही है? पूगा गांव में, नीमो गांव में, न्योमा या फिर खेमी। विकल्प यहाँ पर हमारा कौन सा सही होगा? विकल्प यहाँ पर हमारा सही हो जाता है ऑप्शन ए, पूगा गांव में। ऑप्शन ए सही हो जाता है पूगा गांव में। तो चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी कवर करते हैं। तो देश की पहली भूतापीय परियोजना ये लद्दाख, उसमें भी देश की पहली भूतापीय परियोजना पूर्वी लद्दाख के पूगा गाँव में स्थापित की जाएगी। कहाँ पर? लद्दाख में भी, पूर्वी लद्दाख के पूगा गाँव में। तो वैज्ञानिकों ने पूगा की पहचान देश में भूतापीय ऊर्जा के हॉट स्पॉट के रूप में की है। हॉट स्पॉट मतलब यहाँ पर बहुत ज़्यादा चांस था, इसीलिए पूगा की पहचान की गई और यहाँ पर स्थापित किया जा रहा है पहला भूतापीय परियोजना। स्थापित की जा रही है देश की पहली भूतापीय परियोजना कहाँ पर? पूर्वी लद्दाख के पूगा गाँव में। ठीक है, देश की पहली भूतापीय बिजली परियोजना जिसे भूतापीय क्षेत्र विकास परियोजना के रूप में जाना जाता है, इसको वर्ष 2022 के अंत तक चालू करने की योजना है। कब तक? 2022 के अंत तक चालू करने की योजना है। इसके तहत 10 पड़ोसी गांवों को 24 घंटे मुफ्त बिजली प्रदान की जाएगी। 24 घंटे मुफ्त बिजली प्रदान की जाएगी इस परियोजना के तहत। ठीक है, चलिए आ जाते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट हमारी परियोजना, उससे रिलेटेड प्रश्न आप सभी की स्क्रीन पर है। निम्नलिखित में से किस मंत्रालय ने गोवर्धन योजना शुरू की? गोवर्धन योजना किस मंत्रालय ने शुरू की? गोवर्धन योजना पशुपालन, पेट्रोलियम, कृषि या फिर पेयजल और स्वच्छता। ऑप्शन यहाँ पर हमारा सही हो जाता है ऑप्शन डी, पेयजल और स्वच्छता मंत्रालय के द्वारा गोवर्धन परियोजना, गोवर्धन योजना शुरू की गई। इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट हम कवर करते हुए चलते हैं। तो 3 फरवरी 2021 को देश भर में गोवर्धन गतिविधियों की प्रगति की निगरानी के लिए एकीकृत एकीकृत वेब पोर्टल का शुभारंभ किया गया। और साथ ही साथ में 30 अप्रैल 2018 को 30 अप्रैल 2018 को पेयजल एवं स्वच्छता मंत्री सुश्री उमा भारती द्वारा हरियाणा के करनाल में स्थित राष्ट्रीय डेयरी शोध संस्थान से गोवर्धन योजना का शुभारंभ किया गया। कहाँ से? हरियाणा के करनाल से। हरियाणा के करना, करनाल से डेयरी शोध संस्थान से गोवर्धन योजना का शुभारंभ किया गया। ठीक, इसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य गोवर्धन योजना बहुआयामी उद्देश्य रखती है। इसके उद्देश्यों को छह प्रमुख बिंदुओं में रखा जा सकता है। तो छह प्रमुख जो बिंदु हैं वो देखिए, इसका जो उद्देश्य गाँव को बायो ऊर्जा उपलब्ध कराकर उन्हें स्वच्छ ऊर्जा में आत्मनिर्भर बनाना, यानी कि बायो ऊर्जा, जब आप बायो ऊर्जा स्वच्छ ऊर्जा के अंतर्गत आती है, इससे प्रदूषण बहुत कम होता है। स्वच्छ और सस्ती ऊर्जा, कृषि हेतु कार्बनिक उर्वरक प्रदान करना, जब आप बायोगैस का उत्पादन होता है तो अपशिष्ट जो निकलता है उसे हम उर्वरक के रूप में प्रयोग करते हैं। तो बायोगैस संयंत्रों के निर्माण, प्रबंधन आदि कार्यों के माध्यम से गाँव में रोजगार के नए अवसर का सृजन करना, ठीक है। और कार्बनिक अपशिष्टों के उचित प्रबंधन द्वारा ग्रामीण क्षेत्रों में स्वच्छता को प्रोत्साहित करना, ठीक है। फिर है स्वच्छ परिवेश और स्वच्छ ईंधन के प्रयोग के माध्यम से अनेक स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं का समाधान करना। तो ये सारी चीजें इस उद्देश्य, इसके जो उद्देश्य हैं ये हैं छह पॉइंट में। ठीक, क्लियर हो गया।
अगले प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे। बिल्कुल भी टाइम नहीं लगाएंगे, टाइम बहुत ही कम लगेगा, मतलब उतना लगेगा जितने से आपकी नॉलेज बढ़े, जितने से आपके क्वेश्चन तैयार हो। ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन प्रोवाइड कराने की कोशिश करेंगे कम टाइम में, और एक भी पॉइंट इसमें बचेगा नहीं। ये सारे पॉइंट ऐसे थोड़ी ना नोट हो गए हैं, ये सारे पॉइंट खोजने पड़ते, लिखने पड़ते, टाइप करने पड़ते, फिर आप लोगों तक पहुंचते हैं। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, केरल सर, केरल सरकार द्वारा राज्य को ज्ञान आधारित अर्थव्यवस्था में बदलने के लिए किस मिशन का शुभारंभ किया गया? केरल सरकार के द्वारा राज्य को ज्ञान आधारित अर्थव्यवस्था में बदलने के लिए किस मिशन का शुभारंभ किया गया? इंपॉर्टेंट, ये सारी योजनाएं बहुत इंपॉर्टेंट है, सारे क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। विकल्प हमारा यहाँ पर सही हो जाता है केरल ज्ञान मिशन, ऑप्शन डी सही हो जाता है केरल ज्ञान मिशन। इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट हम कवर करते चलते हैं। केरल ज्ञान मिशन का उद्देश्य केरल राज्य को ज्ञान आधारित अर्थव्यवस्था में बदलना है। केरल ज्ञान मिशन का उद्देश्य केरल राज्य को ज्ञान आधारित अर्थव्यवस्था में बदलना है। ठीक, आगे ये मिशन शिक्षित युवाओं के लिए एक व्यापक डिजिटल प्लेटफॉर्म प्रदान करता है। ये मिशन शिक्षित युवाओं के लिए एक व्यापक डिजिटल प्लेटफॉर्म प्रदान करता है, जो उन्हें अद्यतन कौशल से युक्त करने और उनके ज्ञान में वृद्धि करने के साथ साथ बदलते बाजार की चुनौतियों का सामना करने हेतु सक्षम बनाता है। तो ये मिशन किसके लिए है? ये एक डिजिटल प्लेटफॉर्म प्रदान करता है, जैसे कि जो मतलब नई कौशल टेक्नोलॉजी है वो वो सीख सके, उनके ज्ञान में वृद्धि हो सके और साथ ही साथ में उसी के साथ जो मतलब बाजार की बदलती हुई चुनौतियां हैं उसका सामना वो कर सकें। अब इस प्लेटफॉर्म से प्रतिवर्ष लगभग तीन लाख रोजगार सृजित होंगे, तो बहुत ही अच्छा सा प्लेटफॉर्म मिलेगा सभी के लिए जो बेरोजगार है। और इस मिशन का संचालन किसके द्वारा किया जाएगा? तो इस मिशन का संचालन राज्य सरकार द्वारा स्थापित एक रणनीतिक थिंक टैंक के रूप में केरल विकास और नवाचार रणनीतिक परिषद के द्वारा किया जा रहा है इस मिशन का संचालन। ठीक है, तो इतने सारे पॉइंट होते हैं इस मिशन से रिलेटेड। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, और अगर सच में वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को ईमानदारी के साथ लाइक और शेयर जरूर करिए। सभी स्टूडेंट कम से कम अपने पांच दोस्तों में शेयर करेंगे। क्वेश्चन है, किस राज्य में निर्धनों को पांच रुपए में किफायती मूल्य पर भोजन उपलब्ध कराने हेतु मां योजना की शुरुआत की गई? तमिलनाडु, पश्चिम बंगाल, मध्य प्रदेश या फिर महाराष्ट्र। विकल्प यहाँ पर हमारा सही हो जाता है option B Paschim Bengal. Option B सही होता है पश्चिम बंगाल। ठीक है, चलिए इसके बारे में भी इंपॉर्टेंट फैक्ट हम कवर करते हुए चलते हैं। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने डिजिटल तरीके से मां योजना का शुभारंभ किया। किसने किया है? पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री कौन है? प्रेजेंट टाइम में है ममता बनर्जी। इन्होंने मां इसकी मां योजना का शुभारंभ किया। अब इस योजना में होगा क्या? इस योजना के तहत राज्य सरकार निर्धनों को पांच रुपए के किफायती मूल्य पर भोजन उपलब्ध कराएगी। किसमें? पांच रुपए के किफायती मूल्य पर यह भोजन उपलब्ध कराएगी।
योजना के अंतर्गत पाँच रुपए में लोगों को थाली में दाल, चावल, सब्जी और अंडा करी मिलेगी। तो पाँच रुपए में भाई बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा है। ये सरकार प्रति प्लेट पंद्रह रुपए की सब्सिडी वहन करेगी। पंद्रह रुपए की सब्सिडी सरकार वहन करेगी और पाँच रुपए में सभी को उपलब्ध कराएगी। स्वयं सहायता समूह, स्वयं सहायता समूह प्रतिदिन दोपहर एक बजे से तीन बजे तक, एक बजे से तीन बजे के बीच रसोइयों का संचालन करेंगे। ठीक है, एक बजे से तीन बजे तक। क्वेश्चन है, रिवार्ड परियोजना के लिए विश्व बैंक द्वारा जारी की जाने वाली सहायता राशि कितनी है? रिवार्ड परियोजना के लिए विश्व बैंक द्वारा की जाने वाली सहायता राशि कितनी है? ऑप्शन यहाँ पर हमारा सी सही हो जाता है 350 करोड़ रुपए। कितनी है? ऑप्शन सी सही हो जाता है 350 करोड़ रुपए। चलिए इससे रिलेटेड हम कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट कवर करते हैं। तो यहाँ पर देखिए, ओडिशा के मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में मंत्रिमंडल द्वारा अभिनव विकास परियोजना, जिसका नाम है रिवॉर्ड, जिसका नाम है रिवॉर्ड, इसका फुल फॉर्म है rejuvenating watersheds for agricultural resilience. Resilience की स्पेलिंग यहाँ पर L I E N C E through T H R O U G S through innovation development है। तो रिवॉर्ड का फुल फॉर्म है। तो ओडिशा के मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में मंत्रिमंडल द्वारा अभिनव विकास परियोजना के माध्यम से कृषि पुनरुत्थान के लिए जल पुनर्विकास के कार्यान्वयन के प्रस्ताव को मंजूरी दी गई है। अब यहाँ पर एक एक पॉइंट हम कवर करते हुए चलेंगे, क्लियर करते हुए चलेंगे। अब यहाँ पर देखिए, इस परियोजना के लिए जो अनुमानित खर्च है ये 500 करोड़ रुपए का, कितना है? 500 करोड़ रुपए का है, जिसमें से विश्व बैंक 350 करोड़ रुपए की सहायता ये प्रदान करेगा। 500 करोड़ में से विश्व बैंक दे रहा है 350 करोड़ रुपए, ठीक है। अब आगे यहाँ पर देखिए, इस परियोजना का उद्देश्य क्या है? मेन उद्देश्य इसका है कि जल प्रबंधन और उन्नत फसल क्षेत्र सुनिश्चित करना। जल प्रबंधन और उन्नत फसल क्षेत्र सुनिश्चित करना इस योजना का मुख्य उद्देश्य है, जल प्रबंधन। और इस परियोजना के अंतर्गत दस हजार भूमिहीन व्यक्तियों सहित लगभग एक दशमलव नौ लाख लोग लाभान्वित होंगे। अच्छी खासी परियोजना है। परियोजनाएं वही अच्छी मानी जाती है जिसमें कम लागत हो, कम लागत हो लेकिन फायदा ज्यादा लोगों को हो। अब यहाँ पर ये देखिए, इस परियोजना से उड़ीसा के सात जनपद, इस परियोजना को उड़ीसा के सात जनपदों संबलपुर, ढेकनाल, नयागढ़, देवगढ़, कोरापुट, नबरंगपुर एवं सुंदरगढ़ में लागू किया जाएगा। तो बस आप इतना जानते रहिए, इस परियोजना को ओडिशा के सात जनपदों में लागू किया जा रहा है। ठीक है, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट है, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, जितने भी आप देख रहे हैं सभी एक से बढ़कर एक सिलेक्टेड क्वेश्चन है। आप इसको अलग कर ही नहीं सकते। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने कहाँ पर केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बलों के कर्मियों और उनके आश्रितों के लिए Ayushman C A C A P F C A P F योजना की शुरुआत की। केंद्रीय मंत्री अमित शाह ने कहाँ पर केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बलों के कर्मियों और उनके आश्रितों, कर्मियों के साथ साथ उनके आश्रितों के लिए Ayushman C A P F योजना की शुरुआत की। ऑप्शन यहाँ पर हमारा सही हो जाता है ऑप्शन डी गुवाहाटी में। ऑप्शन डी सही होता है गुवाहाटी में। पॉइंट कवर करते हैं। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने गुवाहाटी, असम में केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बलों के कर्मियों और उनके आश्रितों के लिए आयुष्मान सी ए पी एफ़ योजना का शुभारंभ किया। यह योजना कब शुरू की गई? तो ये योजना पराक्रम दिवस पराक्रम दिवस किसे कहते हैं? नेताजी सुभाष चंद्र बोस का जो जन्मदिन होता है उसे पराक्रम दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो ये योजना आयुष्मान सी ए पी एफ़ योजना ये शुरू की गई पराक्रम दिवस पर नेताजी सुभाष चंद्र बोस के जन्मदिन पर, ठीक है। और ये योजना सी ए पी एफ के जवानों और परिजनों के, उनके परिजनों जो उन पर आश्रित हैं उनके स्वास्थ्य के लिए शुरू की गई। किसके लिए? स्वास्थ्य से संबंधित है ये आयुष्मान। अब देश के सभी सी ए पी एफ कर्मियों और उनके परिजनों को चौबीस हजार अस्पतालों में कार्ड स्वाइप के साथ मुफ्त में इलाज मिलेगा, ठीक। और आपको यहाँ पर बताते चलते हैं, वर्ष भर में सभी कर्मियों का, सभी कर्मियों का और तीन वर्ष में एक बार उनके परिवारजनों का परीक्षण किया जाएगा। मतलब एक साल में सभी कर्मियों का और तीन साल में उनके परिवारजनों का परीक्षण किया जाएगा इस योजना के तहत, ठीक। तो यहाँ पर सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट कवर होते हैं। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कामेंग जल विद्युत परियोजना किस राज्य में स्थित है? कौन सी कामेंग जल विद्युत परियोजना किस राज्य में स्थित है? सिक्किम, त्रिपुरा, नागालैंड या फिर अरुणाचल प्रदेश। ऑप्शन यहाँ पर हमारा सही हो जाता है ऑप्शन डी अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश में कामेंग जल विद्युत परियोजना है। इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट हम कवर, कवर करते हुए चलते हैं। सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनी है एनटीपीसी। एनटीपीसी ने जानकारी प्रदान की कि उसकी सहायक उत्तर पूर्व इलेक्ट्रिक पावर कॉरपोरेशन लिमिटेड की कामेंग जल विद्युत परियोजना। देखिए ये कामेंग जल विद्युत परियोजना का संबंध कहाँ से है, तो इस लाइन में समझ में आता है। जो एनटीपीसी कंपनी है उसकी सहायक उत्तर पूर्व electrical electric power corporation limited की कामेंग जल विद्युत परियोजना है। तो इसकी चौथी इकाई व्यावसायिक रूप से शुरू कर दी गई है और जिसकी क्षमता है 150 मेगावाट। कितनी है? 150 मेगावाट। और आपको बताते चलते इसकी तीन इकाइयां 150 मेगावाट की तीन इकाइयां पहले ही चालू हो चुकी हैं, ठीक है। और चौथी इकाई के शुरू होने के साथ ही एनटीपीसी समूह की जो वाणिज्यिक क्षमता है ये चौंसठ हजार पचहत्तर मेगावाट हो गई है, ठीक है। तो चौथी जब शुरू हुई तो कितनी हो गई है? चौंसठ हजार पचहत्तर मेगावाट हो गई है।
हमारा अगला पॉइंट इसमें है, ये परियोजना रन ऑफ द रिवर योजना के तहत विकसित की गई। ये परियोजना किसके तहत विकसित की गई, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। ये पीसीएस वगैरह के लेवल का क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ऐसे क्वेश्चन पूछा जाता है जब भी क्वेश्चन पेपर टफ करना होता है। और ये अरुणाचल प्रदेश के पश्चिम कामेंग जिला में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? ये अरुणाचल प्रदेश का पश्चिम कामेंग जिला है, वहां पर स्थित है। और इस परियोजना हेतु परियो, इस परियोजना हेतु बिचौम और टेंगा नदी, ध्यान रखिएगा, बिचौम और टेंगा नदी दोनों कामेंग नदी की उपनदी हैं। इसके पानी के प्रवाह का उपयोग किया गया है इसमें। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत इंपॉर्टेंट है। ये अरुणाचल प्रदेश के कामेंग जिले में स्थित है और इस परियोजना में देखिए कामेंग नदी की बात हो रही है तो इस परियोजना हेतु बिचौम और टेंगा नदी के पानी के प्रवाह का उपयोग किया गया है। और ये बिचौम और टेंगा आपसे एकदम से क्लियर पूछ लिया जाएगा किसकी सहायक नदी है या किसकी उपनदी है, तो ये है कामेंग, ठीक है। और इस परियोजना की कुल विद्युत उत्पादन क्षमता 600 मेगावाट, 150 मेगावाट की चार इकाई स्थापित हो चुकी है। और आपको बताते चलते इस परियोजना के अंतर्गत बिचौम बांध और टेंगा बांध दोनों कंक्रीट ग्रेविटी बांध हैं। इसकी ऊंचाई उनहत्तर मीटर और चौबीस दशमलव पांच मीटर है, ध्यान रखिएगा। ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पर हो जाते हैं कवर। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, केंद्रीय पर्यावरण मंत्रालय ने किस नदी पर लखवाड़ बिजली परियोजना को मंजूरी प्रदान की है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत ही ज्यादा विकल्प यहाँ पर हमारा सही हो जाता है, ऑप्शन ऑप्शन बी सही हो जाता है यमुना नदी। ऑप्शन बी सही होता है। केंद्रीय पर्यावरण मंत्रालय ने किस नदी पर लखवाड़ बिजली परियोजना को मंजूरी प्रदान की है? तो विकल्प यहाँ पर हमारा बी सही हो जाता है, यमुना नदी। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट कवर करते हुए चलते हैं। बिजली उत्पादन के अलावा छह राज्यों को इस परियोजना से सिंचाई और शुद्ध पेयजल भी प्रदान प्राप्त होगा या फिर प्रदान किया जाएगा। तो छह राज्यों की इस परियोजना से सिंचाई और शुद्ध पेयजल, यानी कि बिजली तो है ही ना, बिजली उत्पादन होगा, साथ ही साथ में सिंचाई और शुद्ध पेयजल, ये तीन उद्देश्य की पूर्ति ये करेगी लखवाड़ बिजली परियोजना। ध्यान रखिएगा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, क्योंकि बिजली परियोजना तो सभी बिजली पर ही टिक करेंगे, लेकिन बिजली के साथ साथ सिंचाई और शुद्ध पेयजल भी इससे मिलेगा। तो इन छह राज्यों में उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान, दिल्ली और हिमाचल प्रदेश इसमें शामिल है। क्लियर है? और इस परियोजना से उत्तराखंड को प्रतिवर्ष पाँच सौ बहत्तर दशमलव पाँच चार मिलियन यूनिट बिजली मिलेगी इस परियोजना के तहत। परियोजना का नाम क्या है? परियोजना का नाम है लखवाड़ बिजली परियोजना। ठीक है, लखवाड़ बिजली परियोजना। और इस परियोजना की कुल लागत जो राशि है ये पाँच हजार सात सौ सैंतालीस दशमलव एक सात करोड़ रुपए है। ठीक है, और परियोजना से जुड़ी सिंचाई और पेयजल व्यवस्था पर केंद्र सरकार कुल 90 प्रतिशत खर्च करेगी और शेष 10 प्रतिशत राशि को छह राज्यों के बीच समान रूप से साझा किया जाएगा। तो 90 प्रतिशत केंद्र खर्च कर रही है और 10 प्रतिशत जो बचता है तो जो जितने छह राज्यों में ये परियोजना शुरू की जा रही है तो सभी ये मिलकर के साझा करेंगे। और छह राज्य याद रखिएगा, छह राज्य से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अगला है, परियोजना के निर्माण को कार्य उत्तराखंड जल विद्युत निगम लिमिटेड के द्वारा किया जाएगा। परियोजना के निर्माण का जो कार्य है उत्तराखंड जल विद्युत निगम लिमिटेड के द्वारा किया जा रहा है। लखवाड़ परियोजना को वर्ष 1976 में मंजूरी प्रदान की गई थी। लखवाड़ परियोजना को 1976 में ही मंजूरी प्रदान की गई थी, लेकिन इस परियोजना का कार्य वर्ष उन्नीस सौ बानवे में 1992 में रोक दिया गया था। ठीक है, तो इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट सारे कवर होते हैं। आ जाते हैं हम अगले क्वेश्चन की तरफ जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पर देखने को मिल रहा होगा। हाल ही में जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश ने किस संस्था के साथ मिलकर मिलकर बाढ़ का पूर्वानुमान लगाने के लिए अनुबंध किया है? विकल्प यहाँ पर हमारा कौन सा सही होगा? विकल्प यहाँ पर हमारा सही हो जाता है C, United Kingdom Space Agency, option C. हाल ही में जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश ने किस संस्था के साथ मिलकर के बाढ़ का पूर्वानुमान लगाने के लिए अनुबंध किया है? तो ऑप्शन सी सही हो जाता है, यूनाइटेड किंगडम स्पेस एजेंसी के साथ। तो चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट कवर कर लेते हैं। जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश के द्वारा प्रभाव आधारित बाढ़ पूर्वानुमान तंत्र impact based flood forecasting system के लिए यूनाइटेड किंगडम स्पेस एजेंसी के साथ अनुबंध स्थापित किया। किसके साथ? तो हम्म यूनाइटेड किंगडम स्पेस एजेंसी के साथ अनुबंध स्थापित किया। और ये परियोजना नेशनल स्पेस इनोवेशन प्रोग्राम के अंतर्गत आती है। किसके अंतर्गत आती है? एनएसआईपी के अंतर्गत आती है, नेशनल स्पेस इनोवेशन प्रोग्राम। आगे, इस परियोजना पर खर्च जम्मू कश्मीर सरकार को नहीं उठाना पड़ेगा। ठीक है, और आगे देखिए, प्रभाव आधारित बाढ़ पूर्वानुमान तंत्र से लोगों को उनके घरों, फसलों, पशुधन और परिवहन मार्गों पर बाढ़ के प्रभाव की भविष्यवाणी की जा सकेगी, जो कि सरकार द्वारा बाढ़ की घटनाओं के दौरान आने वाली चुनौतियों को कम करने के लिए उपयोग किया जाएगा, जैसे कि इनको नुकसान न हो, घरों को, फसलों को, पशुधन, परिवहन मार्ग, इन सभी से उनके मतलब नुकसान को बचाया जा सके। ठीक है, आते हैं हम अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आप सभी के लिए। अगला क्वेश्चन है, दिल्ली मंत्रिमंडल द्वारा मंजूरी प्रदत्त मुख्यमंत्री विज्ञान प्रतिभा परीक्षा छात्रवृत्ति योजना अंतर्गत दिल्ली के स्कूलों में कक्षा नौ कक्षा नौ के एक हज़ार मेधावी छात्रों को विज्ञान छात्रवृत्ति के रूप में कितनी राशि प्रदान की जाएगी? दो हज़ार, पाँच हज़ार, दस हज़ार या फिर बारह हज़ार रुपये। कौन सा ऑप्शन सही होगा? बहुत बढ़िया। विकल्प यहाँ पर हमारा बी सही हो जाता है, पाँच हज़ार रुपये। मुख्यमंत्री विज्ञान प्रतिभा परीक्षा छात्रवृत्ति योजना के अंतर्गत दिल्ली के स्कूलों में कक्षा नौ के एक हज़ार मेधावी छात्रों को पाँच हज़ार रुपये विज्ञान छात्रवृत्ति के रूप में प्रदान किया जाएगा। तो यहाँ पर इंपॉर्टेंट फैक्ट कवर करते हुए चलते हैं। तो नौ से कक्षा नौ के एक हज़ार, नौ कक्षा एक हज़ार मेधावी छात्र पाँच हज़ार रुपये की राशि प्रदान की जाएगी। और इसका उद्देश्य स्कूली स्तर पर माध्यमिक कक्षाओं में विज्ञान शिक्षा को बढ़ावा देना। किसको बढ़ावा देना है? माध्यमिक कक्षाओं में विज्ञान शिक्षा को बढ़ावा देना। ठीक है? तो इस योजना के तहत दिल्ली के स्कूलों में पढ़ने वाले छात्र जिन्होंने कक्षा में 60 प्रतिशत से अधिक अंक प्राप्त किए हैं, वे परीक्षा के लिए पात्र हैं। और एस सी एस टी जो हैंडीकैप्ड हैं या फिर ओबीसी श्रेणी से संबंधित छात्रों को पाँच प्रतिशत तक की छूट प्रदान की जाएगी। ठीक? तो ये रही ये योजना। अगले क्वेश्चन की तरफ़ बढ़ेंगे। हमारा अगला क्वेश्चन आप सभी के लिए है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। रतले पन बिजली परियोजना का निर्माण किस नदी पर किया जा रहा है? रतले पन बिजली परियोजना का निर्माण किस नदी पर किया जा रहा है? गंगा, यमुना, चिनाब या फिर मोसी नदी? ऑप्शन सी सही हो जाता है, चिनाब नदी पर। ऑप्शन सी चिनाब। तो रतले परियोजना, रतले पनबिजली परियोजना के लिए पाँच हज़ार दो सौ इक्यासी दशमलव नौ चार करोड़ रुपए के निवेश हेतु मंजूरी प्रदान की गई है। यहाँ पर ये देखते चलिए 850 मेगावाट क्षमता वाली ये पनबिजली परियोजना जम्मू कश्मीर के किश्तवाल, किश्तवाड़ ज़िले में चिनाब नदी पर निर्मित की जा रही है। बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, बहुत। कितने मेगावाट की क्षमता है इसकी? 850 मेगावाट की क्षमता है। और ये पन बिजली परियोजना जम्मू कश्मीर जम्मू कश्मीर का एक जिला है जिसका नाम है किश्तवाड़ जिला। और नदी कौन सी? चिनाब नदी। ये सारे पॉइंट यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट है। और आगे यहाँ पर देखते हैं, ये निवेश राष्ट्रीय जल विद्युत निगम और जम्मू कश्मीर राज्य विद्युत विकास निगम लिमिटेड के संयुक्त उद्यम के द्वारा की जाएगी। राष्ट्रीय जल विद्युत निगम और जम्मू कश्मीर राज्य विद्युत विकास निगम लिमिटेड दोनों के सहयोग से उद्यम, दोनों के संयुक्त उद्यम के द्वारा ये निवेश किया जाएगा। दोनों के द्वारा। इस संयुक्त उद्यम में जो राष्ट्रीय जल विद्युत निगम है वो इक्यावन प्रतिशत देगी और जो जम्मू कश्मीर राज्य विद्युत विकास निगम लिमिटेड है ये उनचास प्रतिशत देगी। ठीक है तो इक्यावन और उनचास परसेंट की भागीदारी है। क्लियर हो गया? बहुत बढ़िया। अगले क्वेश्चन की तरफ़ बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, फटाफट से एक बार जितने भी स्टूडेंट वीडियो को देख रहे हैं, वीडियो को लाइक और शेयर करेंगे। कहीं पर भी अगर हमारी मेहनत में कोई कमी हो तो बिल्कुल भी मत करिएगा, लेकिन अगर आपको कमी नहीं दिख रही है तो लाइक और शेयर ज़रूर करते रहिए।
अगर कमी दिख रही है तो डिसलाइक करके जाइए, नहीं कमी दिख रही है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिए। इतनी कॉन्फिडेंस के साथ अगर हम बोल रहे हैं तो आपको लाइक और शेयर करना चाहिए। चलिए आ जाइए क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में Sterling and Wilson solar limited ने ओमान में कितनी क्षमता की सौर ऊर्जा परियोजना की शुरुआत की है? 25 मेगावाट, 50, 75 या फिर 125। विकल्प यहाँ पर हमारा कौन सा सही होगा? आप लोग जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएंगे। ऑप्शन यहाँ पर हमारा ए सही हो जाता है 25 मेगावाट। इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट कवर करते हैं। ये Sterling and Wilson solar limited द्वारा ओमान में चालू की गई दूसरी परियोजना है। कौन सी परियोजना है? दूसरी परियोजना है। और आपको बताते चलते हैं, पहली जो परियोजना थी ये कंपनी ने जून 2020 में ओमान में अपनी पहली 125 मेगावाट की सौर ऊर्जा परियोजना शुरू की थी। पहली कब शुरू की थी? 2020 में। कितने मेगावाट की? 125। और इस बार की कितनी है? इस बार की है 25 मेगावाट। तो ओमान अपनी बिजली उत्पादन क्षमताओं का विस्तार अक्षय ऊर्जा पर आधारित बिजली परियोजनाओं के माध्यम से करना चाहता है। अक्षय ऊर्जा जो कभी खत्म ना हो। क्लियर है? चलिए आते हैं हम अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट हमारा बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य में राजक्विक, सक्षम और समर्थ नामक तीन योजनाएं शुरू की गई हैं? हाल ही में किस राज्य में राजक्विक, सक्षम और समर्थ नामक तीन योजनाएं शुरू की गई हैं? विकल्प यहाँ पर हमारा सही हो जाता है कौन सा? ऑप्शन ए सही हो जाता है, राजस्थान। राजस्थान में ये तीनों परियोजनाएं शुरू की गई। चलिए इससे रिलेटेड एक एक पॉइंट हम कवर करते हुए चलते हैं। तो राजस्थान के कौशल रोजगार एवं उद्यमिता राज्य मंत्री जिसका नाम है अशोक चंदाना, इन्होंने तीन योजनाओं जिसका नाम है राजक्विक, सक्षम और समर्थ योजना का शुभारंभ किया। आप लोग इतना हम बोलते जाएंगे, आप सुनते जाएंगे ना कि सारी चीजें आपकी वैसे ही तैयार हो जाएंगी। बस एक बार और वीडियो देखना है तो सारी चीजें आपकी तैयार हो जाएंगी। अगर बहुत ही इंपॉर्टेंट और क्रीम टाइप का वीडियो है ना तो उसे जरूर देखना चाहिए। ये तीनों परियोजनाएं, ये तीनों योजनाएं प्रदेश के युवाओं के साथ साथ सभी वर्गों को कौशल विकास से जोड़ने हेतु राजस्थान कौशल एवं आजीविका निगम द्वारा शुरू की गई हैं। किसके द्वारा शुरू की गई हैं? राजस्थान कौशल एवं आजीविका निगम के द्वारा ये शुरू की गई हैं। ये युवाओं के साथ साथ सभी वर्गों के कौशल विकास से जोड़ेंगे ये योजनाएं। तो एक एक योजना कवर करते हैं। तो यहाँ पर देखेंगे पहले समर्थ, समर्थ कौशल से आत्मनिर्भर, समर्थ कौशल से आत्मनिर्भर यानी कि समर्थ योजना का उद्देश्य क्या है? प्रदेश की महिलाओं, विशेष एवं वंचित वर्गों, पिछड़े एवं हाशिए पर मौजूद परिवारों के लोगों की क्षमताओं को बढ़ावा एवं रोजगार, स्वरोजगार एवं उद्यमिता आधारित कौशल को बढ़ावा देना और युवाओं को आजीविका, आजीविका अर्जन के लिए समर्थ बनाना है। ये समर्थ का मतलब है, समर्थ का मतलब कौशल रूप से ये आत्मनिर्भर बनाना।
आगे यहाँ पर देखेंगे, सक्षम का मतलब है सक्षम युवा, सक्षम राजस्थान। तो सक्षम जो योजना है यह स्वरोजगार आधारित कौशल शिक्षा महाअभियान है एक तरीके से आप ये जानिए। और इसके अंतर्गत क्या है, प्रदेश के युवाओं और महिलाओं को कौशल प्रशिक्षण प्रदान कर अपना स्वयं का व्यवसाय या सामूहिक रोजगार तैयार कराना है। ठीक, नेक्स्ट है <clears throat> राजक्विक। राजक्विक ये रोजगार आधारित जन कौशल विकास कार्यक्रम है। तो राजकी राजक्विक योजना में राज्य के बेरोजगार युवाओं को बाजार प्रासंगिक कौशल का प्रशिक्षण देकर रोजगार के अवसर प्रदान करना। जिस तरीके से मतलब चल रहा है कि बाजार में जैसे भी कुशलता की मांग है तो वो कुशलता प्रदान करके रोजगार का अवसर प्रदान करना है राजक्विक योजना का मतलब। ठीक है, तो ये सारा राजक्विक, सक्षम और समर्थ मैंने तीनों आपको बता दिया, ये तीनों में क्या क्या है अलग अलग, इसमें डिफरेंस क्या क्या है। ठीक है, अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पर बहुत ही इंपॉर्टेंट रिकॉर्ड से रिलेटेड है, जो कि बहुत ही इंटरेस्टिंग है। हाल ही में 24 घंटे में कंक्रीट की सबसे लंबी सड़क बनाने का विश्व रिकॉर्ड बनाया गया। ये रिकॉर्ड किस एक्सप्रेस वे परियोजना का हिस्सा है? 24 घंटे में कंक्रीट की सबसे लंबी सड़क बनाने का विश्व रिकॉर्ड बनाया गया, तो ये रिकॉर्ड किस परियोजना का हिस्सा है, किस एक्सप्रेस वे परियोजना का हिस्सा है? तो विकल्प यहाँ पर हमारा कौन सा सही होता है? विकल्प यहाँ पर हमारा ए सही हो जाता है। दिल्ली बड़ोदरा मुंबई आठ लेन एक्सप्रेस वे परियोजना का ये हिस्सा है, ऑप्शन ए सही हो जाता है। तो N H I N H I N H I के एक ठेकेदार ने चार लेन के राजमार्ग पर 24 घंटे में 2580 मीटर लंबी पेवमेंट क्वालिटी कंक्रीट सड़क बिछाने का विश्व रिकॉर्ड बनाया है। और एनएचआई के जो ठेकेदार हैं पटेल इंफ्रास्ट्रक्चर लिमिटेड ने इस कारनामे को इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड्स और गोल्डन बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में मान्यता प्रदान की गई। मतलब जो एनएचआई के ठेकेदार हैं पटेल इंफ्रास्ट्रक्चर लिमिटेड के इस कारनामे को इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड्स और गोल्डन बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में मान्यता प्रदान की गई, यानी कि ये जो रिकॉर्ड है इस बुक में दर्ज किया गया। यह रिकॉर्ड ग्रीनफील्ड दिल्ली बड़ोदरा मुंबई आठ लेन एक्सप्रेसवे परियोजना का हिस्सा है। इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पर है। हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा बाल हृदय योजना शुरू की गई? हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा बाल हृदय योजना शुरू की गई? मध्य प्रदेश, बिहार, छत्तीसगढ़ या फिर झारखंड? विकल्प कौन सा?